अंध विश्वास के बारे में ये कहा जावे कि किसी भी कारिय को प्रणामों से अपरिशीत वोकर उस पर आख बनकर उन विश्वास को मान लेना तर्क बिना विचार किये बिना मान कर स्विकारना उसे ही अंध विश्वास कहा जाता है कोई भी चीज को जाने बिना कोई भी थियरी को तथ्यो तपासे बिना वो थियरी को मान लेना वो ही अंद्विश्वास है विश्व के सभी देशों में सभी संप्रदायों में सभी समाजों में अपने अपने तरीके से अंद्विश्वासों को सदियों से मान कर स्विकारा गया है लेकिन जैसे जैसे मानुशब्यता डेवलोप होती गई ऐसे ऐसे थोड़ा सा परिवर्तन आता गया है भारत में भी अंध्विश्वास का प्रमुख कारण मानुख का डर और स्वाथ निती पर निर्भर है जिसकी वज़ज से अंध्विश्वास की और जाने से वो खुद को नहीं रोक पाता है भारत में अंध्विश्वास की कुछ ऐसी परमपर आये है कि जो आध्यात्मिक शेत्रक के जड़ को खतम करने वाली है वो आध्यात्मिक शेत्रक की जड़ को खतम करने में ज्यादातर आध्यात्मिक मानव ही लगय हुए है अंध्विश्वास एक ऐसा विश्वास है कि इनका ना कोई वजूद है ना कोई उनका उचित परिणाम है ना कोई उनकी सच्छी थियरी है सिर्फ और सिर्फ मन गडित विचार धारा से जूड़ी हुई थियरी है और कवियों और लेखों कोई मन गडित विचार धारा की ये नौवेल कठाओ है भक्त बनो लेकिन अंध्भक्त मत बनो इस सुत्र सही में उचित है किसी भी कारिय को करने से पहले इसके बारे में तर्क पूर्ण विश्लेशन करना बहुत जरूरी है विश्लेशन के करने की बिना की कोई सीज को मानना वही अपने को अंध्विश्वास कहा जाए वो विश्लेशन के परिणामों को मान कर कारिय करना ही विश्वास कहा जाता है हम कोई भी सीज को कोई भी छियरी का विश्वास करते हैं तो उनका परणाम सच्चाई में मानता है तच्छयों को मिलता है तो वो मानना चाहिए और वो मानकर कारिय करना विश्वास कहा दावे लेकिन हम मानवो इसके बारे में कभी भी मनन मन्थन तो करते ही नहीं है शिफ्वास निती के पीसे ही भाग कर अंध्विश्वासी बातों पर यक्तिन कर लेते हैं क्योंकि हम मानवो परिश्रम में कम मानते है और अंध्विश्वासी बाते ज्यादा दर मान लेते हैं के रूप में प्रगट हो गया है मानुओं के भीतर यही समस्य पैदा हो गई है अंध्विश्वास ज्यादातर मनोबल का कमजोर मानुओं में ज्यादातर दिखने मिलता है गरीब पीश्डे जातियों में भी ज्यादातर मिलता है अंध्विश्वास एक अलोकिक प्रभाव की कालपनिक व्याख्या भी कहा जावे। क्या कहा जावे। एक अलोकिक प्रभाव की कालपनिक व्याख्या भी कहा जावे। अलोकिक सुख भोगतने के लिए माना जाता है लेकिन अंध्विश्वास को कभी भी कोई भी मानव ने आज दिन तक सफरता की और परिणाम नहीं देखा है फिर भी मानव वही बातों में ज़्यादातर मानते है वहां अमारा मानना अमारा ही मनन मन्थन का अभाव कहा लावे मनन मन्थन या तो तथ्यों सही नहीं मिलने वाली बातों को कभी मानना कभी सुकारना नहीं चाहिए तथ्यों को तपासो मन्थन करो बाद में वो बात को मानना चाहिए जब तक धर्म के साथ अंद्विश्वाद जुड़ा है तब तक सही धर्म, सही रा, सत्य क्या है, असत्य क्या है वो किसी को सभी से दूर रहता है मानौ स्थूल जगत के लिए तो बहुत ही डेवलोप हुआ है मानौ का मन यहां तक कि जो सिध्यों अपने देवी देवताओं के अपांस नहीं थी, वो सिध्यों हम मानौ ने कुछ भी किया बिना उसका भोगोटा कर रहे है यह बहुत बड़ी एक मानौ की सिध्धी कहा लावे, लेकिन यह स्थूल जगत के लिए अध्यात्मिक सित्र के लिए, सुक्स्म जगत के लिए मानऌ का मनन मन्थन बिल्कुल नहीं है अध्यात्मिक सित्र के लिए मानव अपनी गनान की गहराई की खाडी में गीर गया है कि जहां से वो बार ही नहीं निकल पाता है, कभी निकल ही नहीं पाएगा, क्योंकि कभी कोई बातों पर मनन मन्थन करते ही नहीं है, केतो तो केती ती बातों सी दिमान लेते हैं, सिकार लेते हैं, और उनको अमल करने लगते हैं, मिलता कुस नहीं है, परिणाम कुस मिलता नही है खर्ष होता है समय बरबाद होता है सब कुस बरबाद होता है अंत में ठक कर दुसरी थियरी को पकड़ते है वहां भी यही होता है चारों तरब मानों इधर उधर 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 अंदोश्वास की लाई में कुछ किये बीना कुछ हासिल करने की लाई में बटक रहे हैं लेकिन सभी बाबतों में मानों को मनन मन्थन करना बहुत अवश्या है मनन मन्थन किये बिना कोई स्वी दम को स्वी कारने नहीं चाहिए